Hello friends, welcome back to Khana Hindustani. तो आइए आज मैं अपने किचन में आपको गोलगप्पे की recipe दूंगी। Suji k Gol Gappe हम बनाएंगे, साथ में ही आलू के मसाले भी बनाएंगे। और नासिक की ये बहुत ही मज़ेदार सी recipe है पानी पूरी की, झटका पानी पूरी कहते हैं इसे। बहुत मज़ेदार और स्पाइसी होती है, ये भी बनाएंगे। साथ में आलू का मसाला और दो तरह के पानी हम बनाएंगे। तो ये देखिए गोलगप्पे का तीखा पानी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। और कलर देखिए इसका बहुत खूबसूरत कलर है। और ये है गोलगप्पे का Khatta meetha Pani, ये भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। और गोलगप्पे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और मज़ेदार बनेंगे। ये देखिए मैं आपको गोलगप्पे भी दिखा रही हूँ करीब से। अगर आपको ये recipe पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल Khana Hindustani पर आए हैं तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए। बराबर में बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा। उससे ये होगा कि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो आइए मज़ेदार सी ये recipe बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए एक मिक्सिंग बॉल ले लेंगे और सबसे पहले हम इसमें डालेंगे 1 cup Suji. ये बारीक वाली Suji है, अगर आपके पास मोटी Suji है तो आप उसे ग्राइंड कर लीजिएगा। और 1 tbsp भर के मैंने लिया है Maida और 1/4 tsp हम इसमें डालेंगे Baking powder. ये Baking powder है, बेकिंग सोडा नहीं है, याद रखिएगा। Baking powder लेना है आपको 1/4 tsp. पहले ड्राई ingredients को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम इसमें Oil डालेंगे। तो 1/4 cup मैंने Oil लिया है, इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से इसको अच्छी तरह से मलेंगे, चारों तरफ ये Oil पहुंच जाना चाहिए। तो ये देखिए इसको मैं हाथ में मुट्ठी में दबा कर देखूंगी। ये देखिए इस तरह से ये बाइंड हो रहा है। तो ये अब ये तैयार है। अब हम इसमें पानी डाल सकते हैं। तो इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे। हाफ कप पानी लिया है मैंने, उसमें से भी थोड़ा सा बच जाएगा। तो पहले हम इसको थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे पानी को और एक सॉफ्ट डो लगा लेंगे हम। सॉफ्ट डो लगाने के बाद हम इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे। ये देखिए अब ये तैयार है। इसको हम ढक के रख देंगे आधा घंटे के लिए। उसके बाद हम आटे को मसलेंगे। तो यहाँ आधा घंटा हो चुका है। अब हम इसे चकले पर रख लेंगे और हाथ में थोड़ा सा Oil लगा लेंगे और इसको मसलना स्टार्ट कर देंगे। 5 मिनट तक लगातार हम इसको मसलेंगे अच्छी तरह से। जितना अच्छा ये आटा मसला जाएगा उतने अच्छे गोलगप्पे बनेंगे आपके, चिकने चिकने एकदम। तो आटे को मसलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसको मैंने मसल लिया है, 5 मिनट हो गए हैं। तो अब इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ तोड़ लेंगे, जितने बड़े गोलगप्पे हमें रखने हैं। तो मैं बहुत छोटे भी नहीं रखूँगी और बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं रखूँगी, medium रखूँगी। तो इसको हम गोल-गोल इस तरह से घुमा लेंगे, ये देखिए। और इसके बाद इसको थोड़ा प्रेस कर देंगे। तो इस तरह का हमें बनाना होगा। तो पहले मैं छोटी-छोटी लोइयाँ तोड़ लूँगी और इसे गोल करके बॉल में रख लेंगे। बॉल में थोड़ा सा Oil लगा देंगे ताकि ये मिक्स ना हो आपस में। तो अब हम बेलना स्टार्ट कर रहे हैं। ये देखिए एक बार इस तरह से हम करेंगे और इसको पलटने के बाद दो बार इस तरह से बेल लेंगे। ये देखिए तैयार हो गया है गोलगप्पा। इसकी मोटाई मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए बहुत ज़्यादा पतले भी नहीं रखिएगा, बहुत ज़्यादा मोटे भी नहीं रखिएगा। अगर बहुत ज़्यादा पतले रखेंगे तो फूल नहीं पाएंगे ठीक से।
एक बार मैं और दिखा रही हूँ आपको, देखिए इस तरह से हम प्रेस करेंगे। एक बार इसको हम इस तरह से रखेंगे और चारों तरफ से बराबर बेलेंगे इसको। ये देखिए साइड्स में आपको दिखा रही हूँ, चारों तरफ से बराबर बेलना है हमें। तो ये पहले मैं पांच बना के दिखा रही हूँ आपको। इसको ढक के रख देंगे। Oil हम हाई फ्लेम पर गर्म करने के बाद गैस की फ्लेम medium कर देंगे। उसके बाद गोलगप्पे डालेंगे इसमें। हाई फ्लेम पर एकदम डालेंगे तो जल सकते हैं, इसलिए गैस की फ्लेम medium करने के बाद इसमें गोलगप्पे डालेंगे। ये देखिए सारे गोलगप्पे हमारे फूल जाएंगे बहुत अच्छी तरह से। ये देखिए मैं बिल्कुल भी स्किप नहीं कर रही वीडियो को, आपको लगातार दिखा रही हूँ। ये देखिए सारे गोलगप्पे हमारे फूल जाएंगे और जो नहीं फूलेंगे उसे हम इस तरह से दबा के फुला देंगे। ये देखिए पांचों गोलगप्पे हमारे फूल गए हैं अच्छी तरह से। एक चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, जैसे ही आप गोलगप्पे इसमें डालें तो फ़ौरन उसको दबाना स्टार्ट नहीं कीजिएगा, थोड़ा सा उसको मौका दीजिएगा फूलने का। उसके बाद जब वो नहीं फूल रहे तब आप उसको दबाइएगा। तो ये देखिए ये गोलगप्पे हमारे अच्छी तरह से फूल गए हैं। अगर आप चाहें तो दूसरी साइड से थोड़ा सा डार्क कलर कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा कलर मैं और दूंगी अभी इसे। और अगर आप चाहें तो दोनों तरफ से बराबर सेक सकते हैं। तो थोड़े से मैं इस तरह से सेकूँगी और थोड़े से मैं दोनों साइड से भी सेकूँगी। तो अगर आप चाहें तो इसे दोनों साइड से डार्क कलर दे सकते हैं, लेकिन मैं एक साइड से ज़्यादा दे रही हूँ। तो ये देखिए Suji k Gol Gappe हमारे बिल्कुल fry हो गए हैं अच्छी तरह से। ये देखिए, और इसके बाद हम दूसरे गोलगप्पे fry करेंगे। कुछ लोगों के गोलगप्पे फूलते नहीं हैं, वो मैं आगे दिखाऊंगी कि किस वजह से नहीं फूलते हैं। एक गोलगप्पा देखिए इसमें नहीं फूलेगा, वो मैं आपको बताऊंगी कि क्यों नहीं फूला है ये। तो मैं स्किप नहीं कर रही हूँ वीडियो, ये देखिए आप देखते रहिए लगातार। तो मैं आपको बता रही थी कि एक गोलगप्पा मेरा इसमें नहीं फूलेगा, वो सिर्फ इसलिए क्योंकि इसको मैंने ठीक से बेला नहीं था, चारों तरफ से बराबर नहीं बेला था। चारों तरफ से बराबर बेलना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए थोड़ा सा डार्क हो गया है, अगर आप चाहें तो इसको चेंज कर सकते हैं इसकी साइड को डार्क कलर देने के लिए। इन गोलगप्पों को मैं थोड़ा सा डार्क कलर दूंगी, इसलिए मैं इसकी साइड को चेंज कर दूंगी। तो ये देखिए थोड़े से डार्क हो गए हैं ये, तो इसकी साइड को हम चेंज कर देंगे ताकि दूसरी तरफ से भी थोड़े से डार्क हो जाए। तो जब भी आप गोलगप्पे बनाएं तो उसे अच्छी तरह से चारों तरफ से बराबर बेल लीजिएगा। चारों तरफ बराबर होना बहुत ज़रूरी है। तो ये देखिए जो गोलगप्पा हमारा नहीं फूला था वो ये है, क्योंकि ये ठीक से बेला नहीं था, हमने चारों तरफ से नहीं बेला था, इसीलिए गोलगप्पे को चारों तरफ से बराबर बेलना बहुत ज़रूरी है। अब इसको हमने डार्क कलर दे दिया है, इसे बाहर निकाल लेंगे और बाकी के गोलगप्पे भी हम इसी तरह से fry कर लेंगे। बहुत ही आसान होता है इसे fry करना। ये हमने तैयार कर लिए हैं। थर्टी गोलगप्पे बने हैं और तीन गोलगप्पे हमारे फूले नहीं थे, वो ये रहे। इसकी हम दही पापड़ी बनाकर मज़े से खाएंगे।
और ये देखिए बाकी के Gol Gappe हमारे कितने अच्छे बन के तैयार हुए हैं। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं। एक तरफ से डार्क रखा है मैंने और दूसरी तरफ से थोड़ा लाइट रखा है। तो आइए अब जल्दी से हम आलू का मसाला भी तैयार कर लेते हैं। ये दो आलू लिए थे मैंने medium साइज़ के, इसको मैंने बॉईल कर लिया था और छोटे टुकड़ों में काट दिया है। पहले ये बॉल में डाल देंगे, इसके बाद एक छोटे साइज़ की प्याज मैंने बारीक काट ली थी, ये डाल देंगे। थोड़े से मैंने ये चने लिए थे, ये बॉयल चने हैं। थोड़ी सी बॉयल की हुई मूंग ली है मैंने, ये डाल देंगे इसमें। मूंग ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें मूंग तो डालें, वरना कोई बात नहीं। और अब इसमें थोड़े से मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले मैं ये हाफ़ टी स्पून डाल रही हूँ chaat masala, हाफ़ टी स्पून ही Red chilli powder डालेंगे, हाफ़ टी स्पून काला नमक और हाफ़ टी स्पून ही वाइट नमक डाल देंगे और हाफ़ टी स्पून डालेंगे भुना कुटा ज़ीरा, इससे भी टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और 1 टीस्पून भर के मैं इसमें डाल रही हूँ Green chutney. Green chutney से आलू का मसाला और भी ज़्यादा टेस्टी बनता है, तो आप ये ज़रूर डालिएगा। तो इसको हम टॉस भी कर सकते हैं मिलाने के लिए, ये देखिए इस तरह से। तो इसको हम मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम एक और मसाला तैयार करेंगे। अभी दूसरा आलू का मसाला जो हम बनाएंगे वो झटका पानी पूरी के लिए है, जो नासिक स्पेशल है। तो एक आलू उबला हुआ डाल देंगे इसके अंदर, थोड़ी सी मूंग डाल देंगे। इसके बाद स्पाइसी बनाने के लिए हम इसमें वन एंड हाफ टी स्पून डालेंगे Red chilli powder. ये मेरा हाफ़ टी स्पून है, इसलिए मैं तीन बार डाल रही हूँ उसमें। और ये हाफ़ टी स्पून नमक डाल देंगे, हाफ़ टी स्पून ही भुना कुटा ज़ीरा डाल देंगे, हाफ़ टी स्पून डालेंगे काला नमक और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही स्पाइसी ये मसाला होता है नासिक का, झटका पानी पूरी का मसाला है ये। ये झटका पानी पूरी बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी होता है, बहुत टेस्टी भी होता है। तो ये तैयार है मसाला। तो ये हमारा झटका पानी पूरी का मसाला आलू का तैयार हो गया है और ये नॉर्मल हमारा मसाला है। और अब दो मुट्ठी हमारा धनिया ले लेंगे, एक मुट्ठी लेंगे पुदीना, दो इंच का अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ ले लेंगे और तीन हरी मिर्चें ले लेंगे। ये ज़्यादा तीखी नहीं है, Gol Gappe का Teekha Pani हमें बनाना है। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे ताकि ये अच्छी तरह से चटनी पेस्ट बन जाए इसका। तो ये देखिए इसका पेस्ट हमने बना लिया है। और अब इस चटनी को हम एक बॉल में शिफ्ट कर देंगे जिसमें हमें पानी तैयार करना है। तो इसमें थोड़ी सी चटनी लगी हुई है, थोड़ा सा पानी डाल के हिला के ये भी डाल देंगे इसमें। पानी हमें और डालना होगा अभी, अभी ये मसाला ही तैयार हुआ है। तो पहले हम इसमें चार सर्विंग स्पून इसमें इमली का पल्प डाल देंगे।
100 ग्राम इमली मैंने ली थी, जिसका पल्प मैंने निकाल के रखा हुआ है पहले से ही तो ये डाल देंगे। और अब इसमें दो ग्लास भर के पानी डाल देंगे और जितनी ज़रूरत होगी और डालें। तो ये 400 सौ पानी मैंने डाल दिया है और थोड़ा थोड़ा पहले भी डाला था। तो ये टोटल मिला के 500 सौ इसको समझ लीजिए। और साथ में ही वन सर्विंग स्पून मैं इमली का पल्प और डाल रही हूँ इसमें। अगर आप इमली का पल्प ना डालना चाहें तो दो बड़े नींबू लीजिए और इसका रस निकाल के डाल दीजिए। ये मैंने लिया है वन फोर्थ टी स्पून हींग। हींग डालने से इसमें हाजमा अच्छा रहता है, इसलिए हींग डालनी बहुत ज़रूरी है इसमें। तो इसे मैंने पानी में हल्का सा घोल लिया है और ये थोड़ा सा मैं इसमें डालूँगी और थोड़ा सा मैं मीठे पानी में डालूँगी, उसके लिए मैंने बचा के रखा है। तो सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे नमक, ये मैंने हाफ़ टी स्पून डाला है, वन टीस्पून भर के मैंने काला नमक डाला है और वन टीस्पून ये मैंने भुना कुटा ज़ीरा लिया है, इसको मैंने ग्राइंड कर लिया था। वन टीस्पून भर के ही मैंने ये पीली मिर्च ली है, ये डाल देंगे। अगर आप ये पीली मिर्च ना डालना चाहें तो हरी मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी बढ़ा दीजिएगा पेस्ट में। और वन टीस्पून ही मैंने ये chaat masala डाला है। पहले इसको मिक्स कर लेंगे और इसको चक्कर देख लेंगे क्योंकि chaat masala में भी नमक होता है। तो नमक थोड़ा सा कम लग रहा था मुझे तो हाफ़ टी स्पून मैंने काला नमक और हाफ़ टी स्पून ही मैंने सफ़ेद नमक और डाल दिया है इसमें। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चेक कर लीजिए। और टू टीस्पून इसमें हम भुनी हुई सौंफ डाल देंगे। भुनी हुई सौंफ से पानी थोड़ा ठंडा रहेगा और अगर आप गर्मियों के दिनों में ये पानी बना रहे हैं तो आप इसमें बर्फ़ भी डाल सकते हैं। और थोड़ी थोड़ी करके इसमें मैंने बूंदी डाल दी है। टोटल मिला के मैंने इसमें वन फोर्थ कप बूंदी डाली है। ये तैयार है। अब हम मीठा पानी बनाएँगे। तो इसके लिए मैंने एक पतीली ले ली है, गैस पे रख दी है और सबसे पहले हम इसमें इमली का पल्प डाल देंगे, जितना भी बचा हुआ था सब डाल देंगे। थोड़ा सा पानी बॉल में डालकर हिलाकर वो भी डाल देंगे और एक कप पानी मैंने और डाल दिया है। गैस की फ्लेम मैंने medium कर रखी है। एक कप हम डालेंगे गुड़। इसके मैंने छोटे टुकड़े कर दिए हैं गुड़ के। इसको बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। medium फ्लेम पर हम इसको बस घुला लेंगे अच्छी तरह से। वन टीस्पून इसमें देगी लाल मिर्च डाल देंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और अगर आप देगी लाल मिर्च ना डालना चाहें तो इसके अल्टरनेट पर आप थोड़ा सा कलर डाल सकते हैं। ये फूड कलर लिया है मैंने, रेड फ़ूड कलर है ये, बिल्कुल एक पिंच डाला है मैंने। ये देखिए, इससे कलर बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो जो आप डालना चाहें आप वो डाल सकते हैं, चाहे आप देगी लाल मिर्च डालें या फिर कलर डाल सकते हैं, फूड कलर। तो ये देखिए घुल गया है। तो इसको ठंडा कर लेने के बाद अब हम इसे बॉल में शिफ्ट कर लेंगे सबसे पहले और इसमें कुछ मसाले डालेंगे। थोड़ा सा पानी हिलाकर और डाल दिया है मैंने इसमें। ये देखिए। तो अब हम इसमें मसाले डालेंगे।
तो सबसे पहले हम इसमें वन टीस्पून भर के सौंठ का पाउडर डाल देंगे, जिंजर पाउडर है ये।
डालेंगे काला नमक डाल
और वन टीस्पून इसमें डालेंगे काला नमक और हाफ़ टी स्पून डालेंगे इसमें सफ़ेद नमक और वन टीस्पून भर के भुना कुटा ज़ीरा है ये डाल देंगे।
हाफ़ टी स्पून
इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे पहले।
जो अभी हम
इसके बाद हम इसमें हींग का पानी डाल देंगे जो हमने बचा के रखा था।
ये।
और टू टीस्पून भर के इसमें खरबूजे के बीज डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, लेकिन इससे बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है और देखने में भी अच्छा लगता है। और वन फोर्थ कप मैंने इसमें Boondi डाल दी है। इसे मिक्स कर लेंगे। ये लीजिए, तैयार है ये हमारा पानी। इसे भी हम पहले टेस्ट कर लेंगे। हम्म बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुआ है ये पानी। तो ये देखिए, गोलगप्पे का तीखा पानी हमारा बिल्कुल तैयार है और ये Khatta meetha Pani भी बिल्कुल तैयार है। दोनों ही पानी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं। आलू के मसाले भी हमने तैयार कर लिए हैं, ये देखिए। तो गोलगप्पे की आपने आवाज़ सुनी, कितनी करारी और क्रिस्पी है। तो आलू का मसाला मैंने इसमें डाल दिया है। तो आइए टेस्ट करके देखते हैं। तो पहले ये ग्रीन वाला पानी हम लेंगे, तीखा पानी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है ये। तो इसे मैं ट्राई करती हूँ। इसके बाद Khatta meetha Pani लेंगे और इसमें भी ये मज़ेदार सा आलू का मसाला डाल लेंगे। और ये हम लेंगे Khatta meetha वाला पानी। ये देखिए हम्म ये देखिए गोलगप्पा हमारा तैयार है। और बस इसके बाद तो एक के बाद एक एक के बाद एक गोलगप्पे खाए जाएँगे खाए जाएँगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये बन के तैयार हुए हैं। और ये झटका पानी पूरी तैयार करके मैं दिखा रही हूँ इसमें गोलगप्पे में पानी भरने के बाद ये मसाला इसके ऊपर लगा दिया जाता है रॉकेट की तरह। इतना लंबा ये गोलगप्पा बनाया जाता है, ये देखिए बहुत ही स्पाइसी होता है ये। स्पेशली ये नासिक में ही खाया जाता है। तो ये देखिए हमारे क्रिस्पी से ये गोलगप्पे बहुत ही करारे बने हैं और ये आलू का मसाला और ये दोनों तरह के पानी जो हमने बना के तैयार किए हैं, बहुत ही टेस्टी हैं ये। और ये नासिक वाली हमारी ये झटका पानी पूरी, ये भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होती है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नॉर्मल आप पानी पूरी तो खाते ही हैं तो आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। थोड़ी सी स्पाइसी तो ज़रूर होती है, लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होती है। तो दोस्तों, अगर आपको क्रिस्पी से गोलगप्पे गोलगप्पे के दोनों पानी, Aloo masala, इन सब की recipe पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल Khana Hindustani पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बराबर जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मैं एक बार फिर मिलूंगी आपसे एक नई recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।